रीमा से आप बात करो, बैठे अपनी बहन के साथ। तुम मक्कार हो, दलाल हो, एक एजेंट हो, आप कभी सामने नहीं आ सकते, पीछे हमेशा वार करते हो। आपके सामने आंख आंखों में आंखें डाल के बात करता है। अगर आप अच्छी माँ की दूध पिया होता शायद ऐसी बातें नहीं करते कभी भी, कभी भी। आप वकील कम और राजनीति ज्यादा करता है, मुझे पता है। राजनीति आप करो, आप एडुकेट नहीं हो।
हाँ दोस्तों, welcome back. उम्मीद करता हूँ कि पूरी यूट्यूब फैमिली, भाई बहन सभी अच्छे होंगे, खुश होंगे। एक नई वीडियो में आप सभी का welcome करते हैं। दोस्तों बात करेंगे Seema heidar Ghulam haider को लेकर। दोस्तों Ghulam haider की एक वीडियो आई, उस वीडियो में जो है Ghulam haider ने भारतीय जनता व पाकिस्तान की जनता से बहुत ही बड़ा मैसेज दिया और उन्होंने जो है पाकिस्तान सरकार को भी जगाया। तो मेरे दोस्तों इस वीडियो को आखिर तक देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें ताकि Ghulam haider की सपोर्ट हो सके। और आप सबसे एक रिक्वेस्ट करते हैं दोस्तों, Ghulam haider के लिए दुआ करें। उसके एक भगोड़ी औरत ने चार बच्चे चुराकर इंडिया के अंदर अय्याशी कर रही है, जारी कर रही है, नौटंकी कर रही है। आप सबसे दिल से रिक्वेस्ट करते हैं कि Ghulam haider के लिए दुआ करें, उसके बच्चे मिल जाए। और भारतीय सरकार से भी अपील करें, आप भी करें, बहुत परेशान है, आप खुद भी जो है समझ सकते हैं, जिसके चार बच्चे उससे जुदा हैं, तकरीबन छः सात महीने हो चुके, अभी तक बात नहीं हो पाई। इससे पहले यानी डेली बात करता था। एक भगोड़ी औरत, एक ड्रामेबाज औरत, इससे गंदी औरत शायद दुनिया में ना हो। तो मेरे दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर ज़रूर करना। सुनिए दोस्तों Ghulam haider ने क्या मैसेज दिया।
सिंह और सीमा क्या कहते हैं, हैदर ने जो है और जो है यूट्यूब पे जो है अभी आता है, क्यों मैं नहीं आऊँ? आप आ सकते हो, आपकी माएँ बहनें बेटियाँ आ सकती हैं, तो हैदर क्यों नहीं आ सकता बच्चों के लिए? अगर आवाज़ उठा रहा है तो ज़्यादा से ज़्यादा सीमा को तकलीफ़ होता है, एपी सिंह को तकलीफ़ होता है, क्यों? मैं इनको यही सवाल करता हूँ कि आपने आज तक जवाब क्यों नहीं दिया? को आपने कहा कि ये मेरा बहन नहीं है, रीमा से आप बात करो। लाइव में मैं आके बोल रहा हूँ चैलेंज के साथ हैदर कि कोई भी अगर एपी सिंह सुन रहा है, उनकी माँ कोई दूध का वास्ता मैं उसको दे रहा हूँ, अगर आपको अगर सच्ची माँ का बेटा हो, अगर दूध अता करना चाहते हो तो रे- सीमा को कहो ना, बैठे अपनी बहन के साथ। तुम मक्कार हो, दलाल हो, एक एजेंट हो, आप कभी सामने नहीं आ सकते, पीछे हमेशा वार करते हो। शेरों की तरह आओ, सामने वार करता पे पता चले कि बुज़दिल भागते रहते हैं, हमेशा छुपते हैं, बहाने बनाते हैं, ये मेरा बहन नहीं है, ये मेरा भाई नहीं है, ये मेरा शोहर नहीं है। लानतीर, शर्म आना चाहिए आपको थोड़ी सी भी, अगर हया गैरत थोड़ी भी होती आप शायद ऐसा नहीं करता। तीन दिन से मैं लगातार कह रहा हूँ कि अगर उसको थोड़ी भी हिम्मत, गैरत, शोहरत थोड़ी भी बाकी है तो आए, मुजाहरा करे, बात करे अपनी बहन से, क्योंकि वो बात नहीं कर सकता ना। लाइव में बोल रहा हूँ, कहाँ है एपी सिंह? दलाल को कहना चाहता हूँ, आप कहो आए, बात करें ना। सिर्फ आप बैठ के भाषण तो लोगों को दे सकते हो, हमारे साथ आपको बैठने की औकात भी नहीं है एपी सिंह। ये हैदर है, आपके सामने आंख आंखों में आंखें डाल के बात करता है। आप एक मक्कार हो, दलाल हो, एजेंट, ना हिंदुस्तान का अच्छा कर सकते हो, ना कभी पाकिस्तान का अच्छा कर सकते हो।
चार बच्चे मासूम दस साल के कम एज में आप उनको नारा लगवा के बदरो बहुत बड़ी तीर मार रहे हो। पता नहीं आप साबित क्या करना चाह रहे हो, हमें तो आज तक ये समझ में नहीं आया कि क्यों आप अपने मुल्क का नाम बदनाम कर रहे हो। अपना आप तो हो ही बदनाम। अगर आप अच्छी माँ की दूध पिया होता शायद ऐसी बातें नहीं करते कभी भी, कभी भी। आ, कभी बोलते हो जो हैदर रक्षा और ऑटो चलाया करता था तो हम फ़ख्र से जीते हैं, रक्षा ऑटो चलाया, मेहनत मजदूरी किया, मार्बल टाइल का काम किया, तो हमने दलाली नहीं किया। तुम जैसा भड़वा नहीं है, भड़वागिरी नहीं किया, हक हलाल की कमाई किया ना, फ़ख्र से जीते हैं। थोड़ा कम खाते हैं ना, फ़ख्र से बोलते हैं एपी सिंह। आप सस्ती शोहरत हासिल करने के लिए चार बच्चों को या यरगमाल बनाकर दुनिया को क्या दिखाना चाहते हो? तो बंदा बदला उससे ले तो बदले का काबिल हो। बच्चों ने क्या कसूर किया? सीमा एक चलो कोई भी है, औरत है, उसने क्या किया? आप आपका जो है सम्मान बस एक औरत, एक लाचार बेबस या उसका या दस साल के कम एज में बच्चे, और तुम कर ही क्या सकते हो? दावे तो बड़े करते हो, भाषणें लगाते हो। आपको आप वकील कम और राजनीति ज़्यादा करता है, मुझे पता है। राजनीति आप करो, आप एडुकेट नहीं हो, आप कर सकते हो, राजनीति करो, एडुकेट का आपका औकात नहीं है, आप करो। वकील होते तो शायद कोर्टों से, अदालतों से, ऑफिस से आपको वक्त नहीं होता, मगर आप तो हर हमेशा सीमा के बगल में बैठ के वीडियो बनाते हो, लोगों को दिखाते हो। बेगैरत तो एक दीवाना सा मस्ताना क्या है उसको बोलते हैं, लानतीर, जिसको ना अपनी माँ बहन ना बेटी। मेरा इंटरव्यू लिए आज तक क्यों नहीं चलाया उसने? वो चलाए तो वो जैसे शीशा देखोगे, अपना मुंह देखोगे, उसको मैंने शीशा दिखाया था, मगर उसमें ज़रूरत नहीं है चलाने का। चलाता ना, क्यों नहीं चलाता? तमाम लोग जो आवाज़ उठाते हैं बच्चों के लिए, उनको मिर्ची सा लगता है कि ये गलत है। गलत तो आप हो कंजर। छोटे बच्चों के आड़ में आप अपने को राजनीति की बातें करते हो और झूठे फूल और माले कोई पहनता है आज तक? सिर्फ मैं आपको देखता हूँ तो चार फूल माले बना के पहले उनको बोलते हैं तो मैं आता हूँ, एक चार अपने गले में डालता है, दो ए, सीमा के गले में डाल के बगल में बैठा के, सीमा देखो कितना खुश है। वो खुशी तो नज़र आ रही है कितना खुश है। कोई खुश नहीं है एपी सिंह। अपने मुल्क से, बच्चों से, घर से जो दूर होकर अपनों से, चलो हैदर का ना ही सही, पाकिस्तानी है वो, वो उनको अदालतें हैं, हमारे सिंध गवर्नमेंट है, पाकिस्तान गवर्नमेंट है, इंडिया गवर्नमेंट है, आप कौन होते हो? जो भी फैसला अदालतें करेंगे हमको सर आँखों पर है, मगर बच्चे हैदर के हैं, दस साल के कम एज में हैं, आप उनको जबरन अगर एक नारा लगवा के आप क्या साबित करना चाह रहे हो? ना उनको हिंदू धर्म का पता, ना मुस्लिम धर्म का पता, आप क्या कहना चाहते हो? आप क्या साबित किया आज तक? सिर्फ झूठ और मकार के अलावा आप आपने आज तक बोला ही क्या है? सिर्फ दो नंबर ही करते हो, लोगों को बरगलाते हो, आप अच्छी दावा करते हो, गलत केस लड़ते हो।
कभी हक हक और सच पे आकर तो देखो, नहीं आते ना। आप ये कैसे नहीं लड़ते? आपको ये झूठी टीआरपी कैसे लेना चाहिए? एक मजलूम बच्चों को कैसे इस्तेमाल किए जाते हैं? रहम करो, खुदा का खौफ करो, इंसान बनो। खुदा का खौफ ना करो, इंसान तो बनो कम से कम। तो आप तो इंसान भी नहीं हो। इंसानियत के नाते अच्छा माँ बाप बनने की कोशिश किया करो हमेशा, समझा कि नहीं? हर वक्त मैं आता हूँ, आपको लानतें करता हूँ, थोड़ी सी भी हया, गैरत, शर्म बाकी भी थोड़ी होती तो शायद आपके पल्ले पड़ता, मगर आप जिनसी बेगैरत हो, मुझे तो ऐसा लगता है। उस पर कोई असर नहीं करता, कुछ भी बोलो आप ऐसा जो है ना बेनफ्सा इंसान हो, ना अपनी माँ का पता, ना बहन का पता, ना बेटी का पता, ना अपने बच्चों का पता, तो आपको हैदर के बच्चों का क्या क्या होगा? सबसे पहले आपको अपना घर देखना था। आपके फैमिली मेंबर हैं, आपकी बहन है, एडुकेट हैं, घर वाले हैं, माशाल्लाह अच्छी तरबियत तालीम हुआ होगा, मगर आपकी बहुत गलत है। तमाम बहनों को मैं ये कहता हूँ, भाई जो जुड़ते हैं तो मेरी यही रिक्वेस्ट होता है हमेशा कि लाइव को इतना ज़्यादा शेयर किया करो ताकि आला इदारों तक मेरी पहुँचे, मोदी सरकार तक, योगी सरकार तक मेरे साथ इंसाफ किया जाए। खुदारा खुदारा आप जितना भी हो सकते हो मेरी लाइफ को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करो ताकि मोदी सरकार तक, योगी सरकार तक मेरी बात पहुंचनी चाहिए। मेरा मकसद ज़िंदगी का यही है कि मैं बच्चों के लिए जल्द से जल्द उनको पाकिस्तान में लाऊं। मैं छः माह माह हो रहा है, मैं बहुत परेशान हूँ। आज तक किसी फलाही अदारे ने काम नहीं किया। वो ढोंग तो बड़े बड़े करते हैं, हम ये करते हैं, हम वो करते हैं। आज तक हैदर के बच्चे किसी को नज़र नहीं आए, पता नहीं क्यों। ना हिंदुस्तान में, ना पाकिस्तान में, ना भारत में, यूरोप में, दुबई में, लंदन में, यूके में, कहीं भी कोई फलाही इदारा काम करते हैं, अच्छे से अच्छे काम करते हैं, बच्चों के लिए हक और सच का साथ देते हैं, मजलूम का सहारा बनते हैं। कहाँ हैं वो, किधर हैं? हमें तो आज तक कोई नज़र नहीं आया, ना किसी ने कांटेक्ट करने की कोशिश किया। क्यों, कहाँ गए? हम मैं तो पाकिस्तान गवर्नमेंट को बार बार कहता हूँ, चीफ आर्मी स्टाफ है तो चीफ जस्टिस और फयाज काजी साहब है, बहुत सारे मैंने रिक्वेस्ट किए मगर उनके कान तक जूं भी नहीं करता। ये अपने इलेक्शनों में पूरे हैं, अपनी ज़िंदगी में मसरूफ़ हैं, इनको क्या पता किसी के बच्चों का, है ना। आप खुद देखते हो, कहीं से भी लोग देखे जाते हैं, ये किसी के नहीं होते। आप खुद आप अच्छी माँ की बनने की कोशिश करो, अच्छी भाई की, अपने ज़ोर पे, कानून पे पूरा विश्वास है हिंदुस्तान के गवर्नमेंट पे, जो भी होगा अच्छा ही होगा अल्लाह के हुक्म से। जो मेरे साथ इन्होंने नाइंसाफ़ी किया, मैं एक विश्वास के ऊपर जीता हूँ। हर सुबह होती है सूरज तुलू होने से पहले, मैं क्या कहता हूँ कि अच्छी उम्मीद लगा के बैठता हूँ, आज शायद सरकार अच्छा फैसला आए, उनका दिन तो रात पाकिस्तान हिंदुस्तान में, सुबह पाकिस्तान में होगा।
सीमा, ये मैं आपको चैलेंज से कह रहा हूँ, आप कभी भी रह नहीं सकते, ना आपको भारतीय कोई उधर बना भी लेगा, क्योंकि आप काबिल नहीं हो। आप वो काबिल होते शायद हम थोड़ी सी उम्मीद लगाते, शायद आपको उधर में रहने का जगह मिलता, मगर बिल्कुल भी नहीं। आप इनलीगल गए हो, गलत तरीके से गए हो, बच्चों को ढाल बनाकर गए हो, झूठ पे झूठ बोला जा रहे हो, ना आपको माँ का पता, ना बहन का पता, ना भाई का पता, ना अपने मुल्क का पता। जो उन पे तो रहम का था, दस साल के कम एज में छोटे बच्चे, मजलूम मासूम उनको कहो, छोटे कहो, उनको पता ही नहीं है कि हम भारत के अंदर हैं या पाकिस्तान के अंदर हैं। आप पता नहीं कौन से एपी सिंह जो बड़ा तीर मार के कहता है कि ये बच्चे ऐसा बोल रहे हैं। भाई बच्चे तो बच्चे हैं, फूल हैं, वो क्या भी बोल सकते हैं, आपको क्या प्रॉब्लम? आज तक किसी ने बाप से बच्चों की बात करवाई? मेरा भी एक सवाल है, मैं बाप हूँ, तो किसी ने भी कहा कि हाँ हैदर, हमारी वीडियो तक उनको नहीं दिखाते, यकीन माने। चोर है ना, चोर हमेशा छुपता है। हम सीना चौड़ा करके क्यों बात करते हैं? हम सच पे हैं, हमें कोई छुटा नहीं सकता, झूठा करार नहीं दे सकता।